जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में कहा है Deepa move a distance of 75 metre, 75 metre toward the north, north की तरफ। She then turn to the left and walking for about 25 metre, turn to left and again walk 80 metre. Finally she turn to the right at angle of 45 degree, in which direction वो सी मूविंग फाइनली। यानी एग्जामिनर ने क्या कहा, अगेन मैं एक डायरेक्शन बनाऊंगा इनके लिए जिनको बेसिक्स के बारे में नहीं पता। ये मेरे पास ईस्ट यानी कि पूर्व होगा, ये मेरे पास वेस्ट होगा, ये मेरे पास नॉर्थ यानी कि उत्तर होगा, यानी कि South ही मेरे पास दक्षिण होगा। अब मैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन चलूँगा। उसने कहा दीपा जो है मूव करती है डिस्टेंस 75 मीटर टूवर्ड्स नॉर्थ। तो यहाँ से अगर एक पर्सन दीपा है वो चलेगी नॉर्थ में तो कितना जाएगी, वो 75 मीटर जाएगी। अब सी टर्न टू लेफ्ट और वो वहाँ से लेफ्ट मुड़ती है और वॉक 25 मीटर, यानी लेफ्ट मुड़ेगी तो इधर जाएगी और कितना डिस्टेंस चलेगी 25 metre. And then again turn left and walk 80 metre, और यहाँ से लेफ्ट जाएगी तो इसका मतलब डाउन जाएगी, कितना जाएगी 80 मीटर, यानी 75 तो मेरे पास ये आ गया और 5 मीटर मेरे पास में ये मोर आ गया, 80 मीटर चल चुकी है। फिर उसके लिए metre finally she turn to to the right an angle of 45 degree. अब वो कहते हैं कि भाई यहाँ से ना, यहाँ से उसका फेस की तरफ South की तरफ है, यहाँ से वो क्या करती है मूव करती है राइट, राइट मीन्स क्लॉकवाइज होता है, कितना 45 डिग्री। तो यानी कि ये जो क्वाड्रेंट होते हैं चार क्वाड्रेंट, ये क्या होते हैं 90 90 डिग्री के होते हैं। तो इसका मतलब फाइनली बाइसेक्ट करूँगा तो 45 डिग्री एंगल मेरे पास ऐसे आएगा, तो मेरा जो मूव करेगा वो 45 डिग्री अप की तरफ मूव करेगा, यानी कि ऐसे क्लॉकवाइज, यानी 45 डिग्री। तो वो पूछ रहा है, वो पूछ रही है कि, in which direction she was finally move, यानी कि 45 डिग्री मूव करके वो ऐसे जाएगी। तो इसका मतलब जो आंसर आएगा वो आंसर आएगा मेरे पास में South-west, यानी कि ऑप्शन जो ई होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।